हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बार फिर से हाल फिलहाल रिलीज़ हुई एक और पंजाबी फिल्म। फिल्म का टाइटल है बैच 2013। ये एक मोटिवेशनल इमोशनल ड्रामा फिल्म है जो कि आपको पसंद आएगी। एक यूजलेस पर्सन किस तरह एमलेस पर्सन किस तरह रिस्पेक्टेड पुलिस ऑफिसर बनता है, आपको स्टोरी देखने को मिल जाएगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और मैं इसको सीधे सीधे रिलेट करना चाह रहा हूँ ऋतिक रोशन की मच अवेटेड फिल्म लक्ष्य से। सेम स्टोरी है, कॉन्सेप्ट सेम है, अगर आप किसी भी नज़रिए से देखते हो तो। लीडिंग में आपको नजर आ रहे हैं जाने माने पंजाबी एक्टर Hardeep Grewal, जो कि इससे पहले भी एक मोटिवेशनल फिल्म दे चुके हैं जिसका कि टाइटल था, अगर आपने देखी हो तो। यार फिल्म काफ़ी शानदार थी यार, मैंने देखी थी। और अब तुनका तुनका के बाद में ये दूसरी फिल्म है Hardeep Grewal की वो लेकर आ रहे हैं, जो कि बैक टू बैक मोटिवेशनल के तौर पे। लीडिंग में आपको नजर आ रहे हैं Hardeep Grewal और इस फिल्म को डायरेक्शन दिया है गैरी खतरों ने। फिल्म का बजट काफ़ी कम है, बताया जा रहा है चार से पाँच करोड़ रुपए मैक्सिमम तौर पे। अगर वहीं बात की जाए इसे कलेक्शन को लेकर, हिट या फ्लॉप के वर्डिक्ट को लेकर, तो आपको आदू ये फिल्म चल तो रही है लेकिन ना के बराबर। इसको स्क्रीन्स मिली तो हैं लेकिन ना के बराबर, क्योंकि ऑलरेडी पंजाबी मूवीज़ चल रही हैं, यानी कि खासतौर पे यार मेरा तितलियाँ वर्गा, जिसके चलते और पंजाबी मूवीज़ को इतनी स्क्रीन्स नहीं मिल रही हैं। और इसके अलावा भी एक और पंजाबी फिल्म रिलीज़ हुई है, यानी कि ऑल ओवर अभी करंटली तीन पंजाबी फिल्में चल रही हैं ऑलमोस्ट इक्वल स्क्रीन्स के साथ। इसके अलावा ब्रह्मास्त्र भी रिलीज़ कर दी गई है, जहाँ पर इनको थोड़ा नेगेटिव इंपैक्ट मिल रहा है, थोड़ी सी कम स्क्रीन्स मिल रही हैं। और ये फिल्म आज भी आप कह सकते हो पच्चीस से तीस लाख रुपए नॉर्मली क्रॉस कर रही है इंडिया नेट से। और बात कर सकते हैं कि फिल्म इंडिया क्रॉस कम से कम पचास लाख क्रॉस कर रही है नॉर्मली। जहाँ पर इस फिल्म का आज का जो कलेक्शन है कल के कंपेरिजन में थोड़ा अच्छा जा सकता है, बेटर जा सकता है और ये अस्सी लाख तक नॉर्मली कलेक्शन कर सकती है आज अपने दूसरे दिन। जहाँ पर फिल्म का जो कलेक्शन हो चुका होगा नॉर्मल से नॉर्मल दो करोड़ ढाई करोड़ के आसपास पहुँच चुका होगा। वहीं अभी इसको पाँच करोड़ कमाने हैं हिट का वर्डिक्ट अपने नाम करने के लिए एवरेज हिट का, तो क्या लगता है क्या फिल्म एवरेज हिट हो पाएगी? आपकी राय जो भी हो कमेंट में मेंशन कीजिएगा। वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। Bye bye, take care.